नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। तो आज हम लोग बात करेंगे Geography पे, ठीक है, Geography वाले पोर्शन पे। एक्चुअली ये सबके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो general awareness का टॉपिक होता है उसमें सारे क्वेश्चंस, सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साइंस टेक भी होगा, हिस्ट्री भी होगी, सिविक्स भी होगी, पॉलिटी भी होगी, Geography भी होगी, इको भी होगी, इकोनॉमिक्स भी, सारे क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। इसलिए जो बीए वाले कैंडिडेट्स हैं जिनको तीन सब्जेक्ट्स करने हैं, 25 25, तीन सब्जेक्ट से उनको चाहे हिस्ट्री, सिविक्स, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, मतलब जितने भी सब्जेक्ट होते हैं, लॉजिक, इन सब में से 25 25 तीन सब्जेक्ट को करना होता है। तो ये बीए वालों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी जितने अदर कोर्सेज हैं उनके लिए कम इंपॉर्टेंट है। उनके लिए कम इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि general awareness में Geography के क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ पाँच या छः, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः आ सकते हैं, बाकी नहीं तो दो तीन क्वेश्चंस तो आएंगे ही। तो इसलिए आप सबको देखना चाहिए वीडियो मेरे हिसाब से, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो इससे रिलेट करके मैं क्वेश्चन बताऊंगा वो और भी इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे, ठीक है। बेल आइकन भी दबा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं question नंबर फर्स्ट की। The canal which links Atlantic Ocean with Pacific Ocean, Atlantic महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ने वाली नहर कौन सी है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन पनामा है, ठीक है, पनामा कैनाल, ओके। अब यहाँ पर ओशन आया है, अटलांटिक ओशन, पैसिफिक ओशन, तो आपको ओशनिक फैक्ट जितने हैं पता होने चाहिए। जैसे यहाँ पर बहुत सारे कम बच्चों को पता होगा कि नंबर ऑफ टोटल ओशन कितने हैं। पहले चार हुआ करता था, अब पाँच हो चुका है, ठीक है। करेक्ट ऑप्शन पाँच होगा अगर टोटल ओशन की बात करें, पहले चार था, पाँच हो गया है। तो Atlantic Ocean, Arctic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean और जो नया जुड़ा है वो सदर्न ओशन है। इसको अंटार्कटिक, अंटार्कटिक ओशन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब इसमें लार्जेस्ट ओशन कौन सा है? पैसिफिक, सबको पता होगा। स्मॉलेस्ट ओशन नहीं पता तो जान लो आर्कटिक ओशन है। इसको कोल्डेस्ट ओशन के नाम से भी जाना जाता है, मतलब वर्ल्ड्स कोल्डेस्ट ओशन कौन सा है? Arctic Ocean. Smallest ocean Arctic Ocean, largest ocean Pacific Ocean. ये सब रिवाइज करवा रहा हूँ, करते रहो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पर एक और आया मलाका। मलक्का क्या से, मतलब मलक्का से क्या समझते हैं आप? ये इंडियन और पैसिफिक ओशन को कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है, मलक्का कैनाल, ठीक है। स्वेज कैनाल क्या करती है? हम्म, पता है आपको? मेडिटेरेनियन सी और रेड सी, ठीक है, मृत सागर और लाल सागर से ज-, को जोड़ने का काम करती है स्वेज कैनाल, ठीक है। गिब्राल्टर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। गिब्राल्टर आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में किसको कनेक्ट करता है ये।
मुंबई हाई, सेकंड question देखते हैं। Mumbai high is associated with, Mumbai high किससे संबंधित है? स्टील से, पेट्रोलियम से, समाधि से, <laughs> जूट से, किससे संबंधित है? तो ये करेक्ट ऑप्शन इसका पेट्रोलियम होगा, ठीक है। और मुंबई किस लिए फेमस है? वड़ा पाव के लिए, ओके। पॉपुलर स्ट्रीट फूड है। आप जिस सिटी के हो उसका popular street food comment section में बताना है, ठीक है। और किस लिए पॉपुलर है ये आपको पता होना चाहिए। एक question पूछा जाता है मुंबई हाई पे, richest oil field in India, ठीक है। Richest oil field in India कौन सी है? सबसे ज़्यादा तेल कहाँ पाया जाता है? तो मुंबई में पाया जाता है, ठीक है, मुंबई हाई पे। और किस लिए पॉपुलर है? question को रिलेट करना सीखो, ठीक है। जैसे मुंबई, बॉम्बे में सबसे पहले इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन, पहला सेशन जो हुआ था आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जिसने हमारी इंडिपेंडेंस में बहुत ही ज़्यादा अच्छी भूमिका निभाई है। जो आज के समय कांग्रेस है उसी को हम इंडियन नेशनल कांग्रेस कहते हैं पहले के समय में, ठीक है। तो 1885 में जो पहला सेशन हुआ था वो मुंबई बॉम्बे में ही हुआ था। फाउंडर इसके कौन है आपको पता होना चाहिए। यहाँ से पॉलिटी है, पॉलिटी से रिलेट कर रहा हूँ, लेकिन आपको पता होना चाहिए। कई बार इससे question आते हैं, इसके इंपॉर्टेंट सेशन से आते हैं। जैसे लाहौर का सेशन हुआ था, ठीक है, जिसमें सबसे पहले पूर्ण स्वतंत्रता की बात की गई थी, पूर्ण स्वराज की बात की गई थी, ठीक है। ये सब चीज़ें याद कर लो जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के इम्पोर्टेंट सेशंस हैं, ठीक है, उन्हें याद करना है। फाउंडर इसके ए ओ ह्यूम है, 28 दिसंबर 1885 को फाउंड की गई थी। न्यूज़पेपर इंडियन नेशनल कांग्रेस कौन सी निकालती है? नेशनल हेराल्ड निकालती है। इसकी आइडियोलॉजी कौन सी है? सेकुलरिज्म। ये 2016 में शायद पूछा गया था। आइडियोलॉजी इसकी कौन सी है? सेकुलरिज्म है, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की आइडियोलॉजी सेकुलरिज्म है। और बीजेपी, बीजेपी की आइडियोलॉजी पूछी जा सकती है क्योंकि इस समय बीजेपी की गवर्नमेंट भी है। राइट विंग आइडियोलॉजी है, ठीक है, ये राइट विंगर पार्टी है। हिंदू सेंट्रिक आइडियोलॉजी होती है इसकी, ओके। इलेक्शन सिंबल क्या है इंडियन नेशनल कांग्रेस का? हाथ का पंजा, सबको पता होना चाहिए। प्रोमिनेंट लीडर पूछा जा सकता है, तो प्रोमिनेंट लीडर कौन कौन से हैं इस समय प्रेजेंट में? इंदिरा, सॉरी यार वो तो पुरानी है, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, ये ओल्डेस्ट लीडर हो चुके हैं, ठीक है। लेकिन प्रोमिनेंट जो वर्तमान में है, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। इन्हें याद रखिए, दिमाग में रखिए, गलत नहीं होना चाहिए। कभी-कभी हम नॉर्मल से question को गलत करके चले आते हैं तो उस पर ज़्यादा दुख होता है। नेक्स्ट question देखते हैं, Sahara is located in which part of Africa? Sahara Africa के किस भाग में स्थित है? तो ये है, आपको यहाँ पता है, question नंबर ऑप्शन थर्ड सही है, नॉर्दर्न, उत्तरी, उत्तरी भाग में स्थित है सहारा। सहारा क्या है? सहारा इज़ अ डिजर्ट। कौन सा डिजर्ट है? ये सबसे ज़्यादा हॉटेस्ट, ठीक है, world's largest and hottest desert Sahara desert है। ओके, सहारा का मतलब क्या होता है? What do you mean by Sahara? Sahara is a Arabic word and, um, यार इसका मुझे पता था मीनिंग क्या होता है सहारा। ये अरेबिक वर्ड है, इसका मतलब होता है वो, अ, डिजर्ट। हाँ, इसका मतलब ही डिजर्ट होता है। अरेबिक में डिजर्ट को सहारा बोलते हैं, ठीक है। ये और एक question बन सकता है डिजर्ट के ऊपर कि कोल्डेस्ट डिजर्ट कौन सा है, वर्ल्ड लार्जेस्ट कोल्डेस्ट डिजर्ट, तो वो है आपका अंटार्कटिका, ठीक है, अंटार्कटिका याद रखना है। इंडिया का लार्जेस्ट डिजर्ट कौन सा है? थार डिजर्ट। मूवी देखी होगी आपने जैसलमेर, ठीक है, ये जैसलमेर में है थार डिजर्ट। और एक फैक्ट आपको याद होना चाहिए थार डिजर्ट से रिलेट करके कि ये नेचुरल बाउंड्री का काम करती है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, ठीक है, थार डिजर्ट। जैसलमेर आया तो मैं आपको बता देता हूँ कि golden city of India Jaisalmer क्या है? गोल्डन सिटी ऑफ इंडिया, ठीक है। पिंक सिटी कौन सी है आप कमेंट सेक्शन में बताइए। question number four क्या है देखिए, which of the following is a feature of blizzard? बर्फीला तूफान निम्न में से किसकी विशेषता है? तो ये अंटार्कटिक रीजन की है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन तो बड़े मुश्किल से आते हैं, लेकिन एक बार आप लोग पढ़ लेंगे तो दिमाग में वो ऑप्शन जब आएगा पेपर के टाइम पे तो आप क्लिक हो जाएगा, ठीक है, परेशान मत होइए। question number five देखते हैं, in which state is the Dal lake situated? Dal झील किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू एंड कश्मीर है, तो बच्चा टाइप का question है, सबको पता होना चाहिए। लेकिन अब यहाँ आप पॉपुलर लेक्स याद कर लो, तुरंत रिवाइज करो, question जब पढ़ो ना तो उससे रिलेट करके तुरंत रिवाइज कर लो जो भी आपको इन्फॉर्मेशन पता है। जैसे डल लेक ये किस नदी के पास है या किस नदी के सोर्स से बना हुआ है, तो ये झेलम, झेलम नदी के सोर्स से बना हुआ है। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डल लेक को लेक ऑफ फ्लावर के नाम से भी जानते हैं और इसको एक बहुत ही अच्छा नाम दिया गया है कि ये jewels in the crown of Kashmir, Kashmir के मुकुट का एक बहुत ही अच्छा ये मोती है, ठीक है। और क्या हो सकता है question इस पे? हम्म, स्वीटेस्ट लेक की बात कर लो, स्वीटेस्ट लेक ऑफ इंडिया कौन सा है? उलर लेक, ठीक है, उलर झील, ये स्वीटेस्ट लेक है, मीठे पानी की झील है, ठीक है, इंडिया की। और लार्जेस्ट साल्ट वाटर लेक कौन सा है?
सांभर लेक ऑफ राजस्थान पता होना चाहिए आपको। इंडिया का लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक कौन सा है? ब्रैकिश का मतलब समझते हैं आप, जिसमें साल्ट वाटर, साल्ट वाटर और उसका फ्रेश वाटर का कॉम्बिनेशन हो, उसी को ब्रैकिश वाटर कहते हैं। ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है ब्रैकिश वाटर का, India's largest brackish water. Fresh water और सॉल्ट वाटर जब दोनों मिल जाते हैं एक जगह तो उसको ब्रैकिश वाटर बोलते हैं। तो ये चिल्का लेक जो है उड़ीसा का, बहुत ही बार चिल्का लेक पूछा गया है, उड़ीसा में पाया जाता है, <laughs> पाया जाता है मतलब उड़ीसा में है चिल्का लेक। तो ये फ्रेश वाटर और सॉल्ट वाटर का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। और एक क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, इंटरेस्टिंग है, किस इंडिया के किस स्टेट में सबसे ज़्यादा लेक पाए जाते हैं? लेक स्टेट ऑफ इंडिया, मतलब कि लार्जेस्ट नंबर ऑफ लेक्स किस स्टेट में पाए जाते हैं, तो वो है आपका जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, याद कर लो Jammu and Kashmir. Now move to the next question, question number six देखते हैं। Tehri dam receives water from which river? ये डैम से रिलेटेड question तो हर एक Geography जहाँ जहाँ पूछी जाती है वहाँ वहाँ डैम से रिलेटेड question आते ही आते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आप इसे याद कर लीजिए। टिहरी बांध किस नदी से पानी प्राप्त करता है? तो ये भगीरथी नदी है, उससे ये पानी लेता है, ठीक है। अब ये आपको यहाँ डैम से रिलेटेड मैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता देता हूँ। जैसे हाईएस्ट डैम इन इंडिया कौन सा है? टेहरी डैम है, उत्तराखंड में ही पाया जाता है, ठीक है। भगीरथी नदी से ये इसका सोर्स है। लॉन्गेस्ट डैम इन इंडिया कौन सा है? हीराकुड डैम, उड़ीसा, बचपन से पढ़ते आए हैं हम लोग, रिवाइज करो उसे। ओल्डेस्ट डैम कौन सा है? इसे आपने शायद नहीं पढ़ा होगा, ठीक है। Oldest dam in India Kallanai dam, ठीक है, तमिलनाडु में पाया जाता है। और इस, इस, इस जो ओल्डेस्ट डैम है कल्लानाई डैम, इस किस रिवर से ये एसोसिएट रखता है, मीन्स किस रिवर से, किस रिवर, कौन सी रिवर इसका सोर्स है, तो वह है कावेरी रिवर, ठीक है, क्योंकि तमिलनाडु में वही चलती है। और जो सबसे ज़्यादा डैम पर question पूछा जाता है उसमें रिहंद डैम है। बहुत ही बार यार मैंने कितने पेपर दिए उसमें रिहंद डैम पर एक आध question आपको मिल ही जाएगा। तो रिहंद डैम यूपी में है, किस रिवर पर है? रिहंद रिवर पर, ठीक है। भाखड़ा नांगल डैम, इस पर भी question पूछा जाता है, पंजाब हिमाचल दोनों के बीच में है, सतलज रिवर इसका स्रोत है, ठीक है। हीराकुड डैम उड़ीसा महानदी, हम लोगों ने बताया अभी लॉन्गेस्ट डैम है हीराकुड, ठीक है। और ये महानदी रिवर पर है हीराकुड डैम। महानदी से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, तो महानदी रिवर पर कौन सा डैम है, ऐसे question आएगा, तो ये हीराकुड डैम है। सरदार सरोवर डैम आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, समझ लो, क्योंकि ये नर्मदा रिवर गुजरात पर बना हुआ है, जहां पर दुनिया का सबसे बड़ा statue unity of peace Sardar Vallabh Bhai Patel, iron man of India, ये सब रिलेट करो, iron man of India Sardar Patel को बोला जाता है। तो सबसे वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट स्टेचू, इंडिया का सबसे लार्जेस्ट स्टेचू कौन सा है? Unity of क्या है वो? <laughs> स्टेचू ऑफ यूनिटी, ठीक है, हाँ यही है, तो इसको रिलेट कर दो, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है स्टैचू ऑफ यूनिटी किस डैम पर या किस रिवर के पास है, तो नर्मदा नदी के पास, ठीक है। नागार्जुन सागर डैम तेलंगाना में है, किस, कौन सी रिवर इसका स्रोत है, तो वो कृष्णा नदी है इसका सोर्स, ठीक है। ये सब चीज़ें रिलेट करते जाओ और पढ़ते जाओ, नोट्स बनाते जाओ, उन्हें रिवाइज करते रहो, ये सब क्वेश्चंस आएंगे जहाँ तक है। जहाँ तक का मतलब अब डैम पे मैंने इतना बता दिया, इसमें से एक दो क्वेश्चंस आ सकते हैं, ये नहीं कि सब आ जाएंगे, ठीक है। Move to the next question, which of the following is also known as eternal city? ये निक नेम और सिटी जो पॉपुलर सिटी है और उनके निक नेम, इसमें भी क्वेश्चंस फंसते हैं। तो, अ, इटर्नल सिटी रोम शायद सबको पता होगा ये। निम्नलिखित में से किसको शाश्वत शहर के रूप में भी जाना जाता है, नहीं पता तो रिवाइज करो। रोम है, रोम इसका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। अब जैसे फेयर सिटी है, फेयर सिटी आयरलैंड में है, डबलिन, डबलिन शहर है, उसको फेयर सिटी के नाम से जाना जाता है। सिटी ऑफ लाइट पेरिस को बोलते हैं, फ्रांस में है। ब्राइड ऑफ द सी, समंदर की दुल्हन किसको बोलते हैं? बहुत ही प्यारा शहर है वेनिस, वेनिस इटली में है, ठीक है, मैं तो गया नहीं हूँ। <laughs> City of angels, city of angels किसको बोलते हैं? ये तो आप लोगों को पता होना चाहिए। लॉस एंजल्स उसका नाम ही है, city of angels Los Angeles को बोलते हैं। कहाँ है ये? यूएसए में है। और क्या है, अम, बिग एप्पल्स, ठीक है, the big apples New York city, ठीक है। और एक आता है कौन सा, क्वीन ऑफ द सी, एक हो गई समंदर की दुल्हन, एक हो गई समंदर की रानी, ठीक है। तो लिस्बन पुर्तगाल, पुर्तगाल में है लिस्बन, उसको समंदर की रानी बोलते हैं। वेनिस इटली है, उसको समंदर की दुल्हन बोलते हैं, ठीक है, ये याद रहना चाहिए आपको। तो question नंबर 8 देखते हैं, ठीक है। Move to the next question, question number 8, which of the following longitude is the standard meridian of India? यार इससे एक आध क्वेश्चन इससे भी आते हैं, जो टाइम जोन वाला क्वेश्चन होता है, longitude, latitude, standard meridian, Greenwich, इन सबसे क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ठीक है। अगर आप Geography पढ़ रहे हो तो इनसे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, ठीक है। general awareness में भी आ जाते हैं, बाकी जो 25 question आप सब्जेक्टिव करेंगे उसमें भी आएंगे। तो इस पर अच्छे से पढ़ लो इसको, लॉन्गिट्यूड, टाइम जोन वाले क्वेश्चंस पे थोड़ा सा देख लो गूगल करके, आपको मिल जाएंगे।
तो इसका करेक्ट ऑप्शन है 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट। ओके, इससे रिलेट करके एक क्वेश्चन और बनता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया में किन किन स्टेट से गुजरती है, ये पता होना चाहिए आपको। तो ये तो बहुत ही, लेकिन आप लोगों को अभी एग्जाम्स नहीं दिए होंगे कोई, तो इसलिए नहीं पता होगा। गुजरात, राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, हाँ इतने ही हैं। तो इन सबसे होकर गुजरती है। कितने स्टेट हैं? आठ स्टेट हैं शायद ये, गुजरात, राजस्थान, एमपी और कौन सा है एमपी के बाद छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम, आठ हैं शायद, आप गिन लो, काउंट कर लो। फिर उसके बाद कौन सा question इस पे बन सकता है? एक वर्ल्ड Geography से question इस पे बन सकता है, ठीक है। जैसे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने कंट्रीज से निकलती है, कितने कॉन्टिनेंट से निकलती है, कितने वाटर बॉडीज से निकलती है, इन सबको ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कितनी कंट्रीज़, तो ये नंबरिंग याद होनी चाहिए। सोलह कंट्रीज़ से होकर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है, ठीक है। पूरी जो 192, 193 स्टेट्स हैं, इस समय तो शायद 205 कंट्रीज़ हैं, लेकिन जो यूनाइटेड नेशन में रजिस्टर्ड हैं वो 193 हैं, ठीक है। तो 16 कंट्रीज़ से होकर गुजरती हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। कितने कॉन्टिनेंट से गुज-, होकर गुजरती है? छः सॉरी, तीन कॉन्टिनेंट से होकर गुजरती है। कितनी वाटर बॉडीज़ से होकर गुजरती है? छः वाटर बॉडीज़ से होकर गुजरती है, ठीक है। How many continents are there in India, कितने कॉन्टिनेंट्स हैं और सबसे लार्जेस्ट वाला कॉन्टिनेंट कौन सा है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, फटाक से बताइए। और एक question ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आया तो मैं बता दूं, tropic of Capricorn, tropic of Capricorn पे भी question आ सकते हैं कि वो इंडिया से गुजरती है कि नहीं गुजरती। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग question है। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न इंडिया से गुजरती है कि नहीं गुजरती, कमेंट सेक्शन में आपको बताना है, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट question देखते हैं। Question number nine, Gomti river originates from which of the following place. Gomti नदी निम्नलिखित में से किस स्थान से निकलती है? तो ये पीलीभीत से निकलती है, ठीक है। करेक्ट ऑप्शन इसका पीलीभीत है। लेकिन यहाँ पर आपको एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि गोमती नदी के पास कौन सा शहर बसा हुआ है। हम्म, पता है आपको गोमती नदी के पास कौन सा शहर बसा हुआ है? तो ये है, हम्म, ये है लखनऊ, ठीक है। अगर मैं सही हूँ तो लखनऊ ही है, ठीक है। अगर गलत हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा। गोमती लखनऊ नदी के, लखनऊ शहर के पास गोमती नदी है, ठीक है, गोमती रिवर है।
तो अब यहाँ से एक इंपॉर्टेंट question आप नोट करिए कि इनका ओरिजिन पॉइंट आपको याद होना चाहिए। जैसे गोमती नदी पीलीभीत से निकलती है, गंगा कहाँ से निकलती है? गंगा गंगोत्री से निकलते हैं, हिमालय से, ठीक है। इसकी डिस्टेंस भी पूछा जाता है किसी किसी पेपर में। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव याद रखो, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर है, पच्चीस से पच्चीस किलोमीटर, ठीक है। ये थर्ड लार्जेस्ट रिवर है पूरे वर्ल्ड की, ठीक है। वर्ल्ड की first means world largest river कौन सी है? वो नाइल है, ठीक है, नील नदी। उसके बाद अमेजन है, और जो थर्ड वाली है वो है आपकी गंगा, गंगा नदी, ठीक है। और एक question गंगा पे कंफ्यूज करने वाला ये है कि जो लार्जेस्ट रिवर है इंडिया की, जो लार्जेस्ट रिवर है वो गंगा है। लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? वो इंडस है। इसमें भी थोड़ा मुझे कन्फ्यूज़न है, लेकिन आप लोग अच्छे से इसको गूगल कर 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 लीजिए, क्योंकि मैंने भी गूगल किया था तो इसमें कंफ्यूजिंग बहुत, गंगा है, कहीं कहीं गंगा दिया गया है, कहीं कहीं इंडस दिया गया है। तो मेरे हिसाब से लार्जेस्ट रिवर जो है वो गंगा है, लॉन्गेस्ट रिवर जो है वो इंडस है, ठीक है। आप लोग इस पर थोड़ा सा रिसर्च कर लो, ओके। और जो गंगा नदी है वो मर्ज कहाँ होती है, जाकर मिलती कहाँ है? तो बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। गंगोत्री से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है, ठीक है, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर की यात्रा करने के बाद। और यमुना नदी, यमुना नदी यमुनोत्री से निकलती है, यमुनोत्री ग्लेशियर है, पता होना चाहिए आपको। ताजमहल किस नदी के किनारे है? तो यमुना नदी के किनारे है, ये भी पता होना चाहिए। ये कहाँ, यमुना नदी कहाँ मिल जाती है? तो ये प्रयागराज जहाँ पे संगम है, गंगा यमुना संगम कितने नदियों का है? गंगा यमुना सरस्वती का, तीन का कॉम्बिनेशन है, तो यहीं पर आकर ये ख़त्म हो जाती है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट question देखते हैं, question number ten, which is the joint, which is the joint river valley enterprise between India and Nepal? Bharat और नेपाल का संयुक्त नदी घाटी उद्यम कौन सा है? तो ये कोसी नदी है। बिहार का शोक इस, बिहार का शोक भी इसी, इसी को कहते हैं, कोसी नदी को, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। और भारत नेपाल के बीच में कोई बॉर्डर है क्या? ओपन बॉर्डर है, आपको पता है कि नहीं पता? इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो बॉर्डर है, जो बॉर्डर लाइन है, उसको क्या कहते हैं? रेड क्लिफ लाइन बोलते हैं। लेकिन आप लोग कहोगे कि पाकिस्तान के साथ जो बॉर्डर है उसको भी रेड क्लिफ लाइन ही बोलते हैं। तो एक्चुअली क्या था, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था नाइनटीन उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है, तब पाकिस्तान जो बांग्लादेश था वो पाकिस्तान के अंडर में था, ठीक है। तो जो इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन तो एक ही थी, रेड क्लिफ लाइन, तो इसीलिए उसका नाम चेंज नहीं किया गया। वो बाद में जब इंदिरा गांधी ने उसको अलग कर दिया हमारी सेनाओं ने, तो वहाँ पे वो बॉर्डर चलने लगा और इधर ये बॉर्डर, ठीक है, रेड क्लिफ ही दोनों में है। अगर दोनों ऑप्शन वैसे जब पूछा जाएगा तो एक ही ऑप्शन होगा, पाकिस्तान होगा या तो बांग्लादेश होगा, ठीक है।
अगर दोनों हो तो आप कोई सा भी टिक कर दो, सही जाएगा आपका। India Pakistan Radcliffe line, India China McMahon line, India Afghanistan Durand line, तो ये इंपॉर्टेंट बॉर्डर्स हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो बाकी के क्वेश्चन मैं बाद में कराता हूँ, वीडियो लंबा हो गया, बीस मिनट से ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो आप लोग ख्याल, अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, और कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पस-, सॉरी चैनल नहीं <laughs> अगर चैनल पर कुछ Subscribe नहीं किया तो आप Subscribe कर लो, और टेलीग्राम पर ज्वाइन होना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हो। तो ठीक है, ख्याल रखिए अपना, बाय बाय, टेक केयर।